Hello and good morning all of you. Daily news के परिवार में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपको पता होगा कि हमारा Current Affair का वीडियो आता है और ये वीडियो जो है ये वीकली Current Affair का वीडियो है। यह Current Affair के वीडियो के साथ साथ एक प्रैक्टिस सेट के रूप में भी काम करेगा कि अगर आप जो भी Current Affair पढ़ेंगे उसका आप यहाँ से एक बार प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ये वीडियो जो होगा यह 18 अक्टूबर से 24 अक्टूबर के बीच का जो भी महत्वपूर्ण Current Affair होगा आपको पूरा डिटेल के साथ इसमें मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन का। आज का पहला क्वेश्चन, न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री का नाम बताना जो हाल ही में संसदीय चुनाव में दूसरी बार जीते हुए हैं। यानी डायरेक्ट क्वेश्चन आप समझ सकते हैं कि न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री का नाम क्या है। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी आपका सही होगा। इनका नाम है जेसिंडा आर्डर्न। यह न्यूजीलैंड के दोबारा प्रधानमंत्री चुने हुए हैं। यह अभी न्यूजीलैंड में आम चुनाव हुआ था, तो आम चुनाव का रिजल्ट आया और इन्होंने शानदार जीत हासिल की। और ऐसा 24 साल बाद ऐसा हुआ न्यूजीलैंड में जो किसी पार्टी को मतलब पूर्ण रूप से बहुमत माना और यह सरकार बना। यह लेबर पार्टी के नेता हैं, यानी लेबर पार्टी को पूर्ण बहुमत मिला। और यह न्यूजीलैंड के 40वें प्रधानमंत्री के रूप में इन्होंने फिर से शपथ लिया। अब न्यूजीलैंड में हुआ तो न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन है, न्यूजीलैंड की मुद्रा डॉलर है, न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री तो यही बन गए जैसिंडा आर्डर्न, और न्यूजीलैंड के गवर्नर जनरल है डेम पैटी रेडी। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। किस देश को यह पहली पनडुब्बी प्राप्त होगी जिसका नाम भारत से आईएनएस सिंधु वीर है? यानी भारत का जो आईएनएस सिंधु वीर है यह अब किस देश को प्रदान किया जाएगा, यानी भारत के द्वारा प्रदान किया जाएगा किस देश को? चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब हो जाएगा म्यांमार, यानी ऑप्शन बी आपका सही जवाब होगा। भारत म्यांमार को सिंधु वीर देगा। क्यों देगा? तो पड़ोसी देश को एक तो हेल्प करने जाएगा ना, और दूसरा इसका मेन कूटनीतिक कारण है क्योंकि भारत का जो भी पड़ोसी देश है ये सभी पड़ोसी देश को चाइना अपने प्रभाव में उसको लेना चाहता है। तो चाइना के प्रभाव में ऑलरेडी पाकिस्तान भी है और नेपाल, तो पाकिस्तान और नेपाल ऑलरेडी चाइना के प्रभाव में है, लेकिन चाइना चाहता है कि भारत के अगल बगल का जो भी देश है, म्यांमार, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, सबको अपने प्रभाव में ले, क्योंकि अगर उन लोगों से वो रिलेशन अच्छा करके भारत को चारों तरफ से डिस्टर्ब करेगा। तो इस प्रभाव को कम करने के लिए भारत ने म्यांमार के साथ अच्छा रिलेशन कर लिया। नहीं तो चाइना अपना पुराना जो पनडुब्बी था वो म्यांमार को बेचने वाला था, लेकिन भारत ने उससे पहले देखा अपना रिलेशन म्यांमार के साथ अच्छा बना लिया। और यह जो पनडुब्बी दिया जा रहा है आईएनएस सिंधु वीर, यह पहले रूस से आया हुआ था, इसका पुराना वर्जन, लेकिन भारत इसमें समय समय पर मॉडिफाई किया हुआ है।
इसके पहले जो चाइना है, चाइना ऑलरेडी बांग्लादेश को दो पनडुब्बी दे चुका है और भी देश को देने वाला था, लेकिन वो तो म्यांमार को भी देने वाला था, लेकिन इसे बचा लिया गया। आगे चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन, यूनेस्को में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? यूनेस्को में भारत के अगले राजदूत, चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, हर्षवर्धन श्रृंगला को यूनेस्को में भारत का अगला राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया। हर्षवर्धन श्रृंगला यह उन्नीस सौ चौरासी बैच के एक आईएफएस अधिकारी, आईएफएस मतलब इंडियन फॉरेन सर्विस की यानी विदेश सेवा के एक अधिकारी थे। यह पहले भारत के पूर्व विदेश सचिव का भी कार्य कर चुके हुए हैं। हर्षवर्धन श्रृंगला यूनेस्को में भारत के राजदूत होंगे। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स यानी जी एच आई 2020 में भारत का क्या रैंक है? ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, इसमें भारत की रैंकिंग है 94 यानी चौरानवे रैंकिंग, यानी भारत की रैंकिंग काफ़ी खराब है। और विशेषज्ञों का मानना है कि इसमें जो बड़े राज्य हैं जैसे यूपी हो गया, महाराष्ट्र हो गया, तो इस राज्य में कोविड के कारण इनका प्रदर्शन काफ़ी खराब रहा, इसके कारण ऐसा देश हो रहा। इसमें भारत को तो चौरानवे स्थान प्राप्त हुआ है, इसमें बांग्लादेश को पचहत्तर स्थान प्राप्त हुआ, म्यांमार को अठहत्तर, पाकिस्तान को अठासी, नेपाल को तिहत्तर और इसमें टोटल 107 देश थे। 107 देशों की यह सूची तैयार की, इसमें भारत को चौरानवेवा रैंक प्राप्त हुआ। इसके पहले भारत को 102वां रैंक प्राप्त हुआ था, यानी पिछले साल की अपेक्षा ठीक है, लेकिन उतना अच्छा नहीं है। भारत के ऊपर और सारे देश हैं और इसमें शीर्ष स्थान पर हैं चाइना, बेलारूस, यूक्रेन, तुर्की, क्यूबा, कुवैत समेत लगभग सत्रह देश इसमें शीर्ष स्थान पे है। इसका मतलब क्या होता है? हंगर रैंकिंग, यानी भारत में भूखे लोगों की संख्या क्या है उसके आधार पर एक रैंकिंग तैयार किया जाता है। और इस रैंकिंग के अनुसार बतलाया गया कि भारत में चौदह परसेंट आबादी जो है यह कुपोषण का शिकार है, यानी उनको अच्छा से खाना नहीं मिल पा रहा है कि वो ठीक से खा भी पाएँ। आगे चलते हैं पांचवें क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच, हाल ही में 2020 wild life photographer of the year award जीतने वाली पहली भारतीय महिला। फिर से आप अवार्ड का नाम सोचेंगे, 2020 wild life photographer of the year award जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, ऐश्वर्या श्रीधर पहली भारतीय महिला हुए हैं जिन्हें 2020 का wild life photographer of the year का अवार्ड मिला हुआ है। यह 23 वर्षीय हैं ऐश्वर्या श्रीधर।
इनका एक फ़ोटो था जो 80 देशों के लगभग पचास हज़ार से ज़्यादा एंट्री जीत चुका है यह पुरस्कार। और इसमें 100 फोटो को शामिल किया गया था, जिसमें से इनका फोटो को सिलेक्ट किया गया था। और यह जो अवार्ड दिया गया है wild life photographer of the year, यह छप्पनवा अवार्ड था, यानी 56 अवार्ड था, जिसे नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम लंदन में है, यहाँ पर यह अवार्ड को प्रदान किया गया था। आगे चलेंगे छठे क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर छः, भारत का पहला स्वदेशी सतह से सतह, ध्यान रखेंगे यह सतह से सतह पर रणनीतिक मिसाइल का नाम बताइए। यह मिसाइल को डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया है और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी पृथ्वी टू इस मिसाइल का नाम है। यह मिसाइल जो है यह दुश्मन को अढ़ाई सौ किलोमीटर की दूरी तक यह दुश्मन पर वार कर सकी और इसका सफल परीक्षण जो किया गया उड़ीसा के बालासोर में इसका सफल परीक्षण किया गया है। यह मिसाइल पहले से ही स्ट्रेटजिक फोर्सेज कमांड का एक हिस्सा थी। यह भारत की पहली स्वदेशी सतह से सतह मार, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है, भारत की पहली स्वदेशी मिसाइल कौन है जो सतह से सतह मार करने वाली, तो आप बोलेंगे पृथ्वी टू। यह मल्टी फंक्शन रडार के द्वारा इसे ट्रैक किया जा सकता है। अब इसे डीआरडीओ के द्वारा विकसित किया गया, तो डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation, जिसकी स्थापना 1956 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर जो है यह नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। प्रमुख है जी सतीश रेड्डी इसके प्रमुख हैं। और यह किस मंत्रालय के अधीन आता है, तो यह रक्षा मंत्रालय के अधीन आता है। और प्रेजेंट टाइम पर रक्षा मंत्री कौन है, तो केंद्रीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह। आगे चलते हैं सातवें क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात, हाल ही में नियुक्त अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ यानी I W F international weight lifting federation के नए अंतरिम अध्यक्ष का नाम बताइए। नए अंतरिम अध्यक्ष कौन है? और आपका सही जवाब इस, इसमें क्या होगा, तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी यानी माइकल ईरानी। अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासभा के अंतरिम अध्यक्ष के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। यह ग्रेट ब्रिटेन के हैं और इन्हें पूर्व जो इसके पहले अध्यक्ष थे तामस अजान, तामस अजान इस्तीफा दे दिए थे। तामस अजान के इस्तीफा देने के बाद यह जगह खाली हो गया था, इनके जगह पर इनको नियुक्त किया गया है। माइकल ईरानी जो थे यह अब तक I W F के चिकित्सा समिति के अध्यक्ष थे, लेकिन अब इन्हें क्या किया गया, अंतरिम अध्यक्ष बना दिया गया है। अब I W F, I W F का हेडक्वार्टर जो है यह हंगरी के बुडापेस्ट में है और इसकी स्थापना 1905 में हुआ था। आगे चलते हैं आज के आठवें क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ, भारत ने ई स्वास्थ्य क्षेत्र में किस देश के साथ सहयोग किया गया? भारत ने ई स्वास्थ्य, ई स्वास्थ्य का मतलब ई हेल्थ के लिए किस देश के साथ सहयोग किया हुआ? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत नीदरलैंड के साथ सहयोग किया हुआ है, एक समझौता किया हुआ है। यह किसके लिए? तो ई स्वास्थ्य यानी ई हेल्थ के लिए। इस सहयोग से भारत का जो स्वास्थ्य विभाग है इसको डिजिटल सुविधा में बढ़ावा मिलेगा और नीदरलैंड के जो स्वास्थ्य है उसको डिजिटल परिवर्तन लाने में हेल्प होगा, यानी इससे दोनों देशों को फायदा मिलेगा। और यह भारत में राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन, जिसे आप N D एच एम नेशनल राष्ट्रीय जो डिजिटल जो होता है हेल्थ मैनेजमेंट, इसके तहत इसकी स्थापना किया गया है। अब नीदरलैंड में किया गया तो नीदरलैंड यूरोप महाद्वीप का देश है जिसकी राजधानी एम्स्टर्डम है। नीदरलैंड के प्रधानमंत्री हैं मार्क रूटे, यहाँ के प्रधानमंत्री हैं और मुद्रा है यूरो। आगे चलेंगे आज के नौवें क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में से किस देश ने शंघाई सहयोग संगठन यानी एस सी ओ, शंघाई सहयोग संगठन, शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के कानून और न्याय मंत्रियों की सातवीं बैठक थी और इसकी मेजबानी किस देश ने की? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, अपना देश भारत ने इसकी मेजबानी की। और भारत ने मेजबानी की तो भारत की तरफ से इसमें कौन थे? तो भारत की तरफ से इसमें केंद्रीय विधि, न्याय, संचार और इलेक्ट्रिक मामलों के जो मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद, उन्होंने भारत की तरफ से इसकी अध्यक्षता की। इसकी आभासी यानी वर्चुअल बैठक की गई थी और इस वर्चुअल बैठक में चाइना का, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, पाकिस्तान, रूस, ताजिकिस्तान और उज्बेकिस्तान के सभी देशों के न्याय मंत्री इसमें भाग लिए हुए थे। और इसमें कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना वायरस के प्रचार के बारे में कैसे प्रतिकूल कंडीशन या जानकारी प्राप्त हो, उसको कैसे रोका जाए, इसके बारे में इसमें बात किया गया। आगे चलेंगे आज के दसवें क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस, भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका के बीच क्वाड का दूसरा संस्करण किस शहर में आयोजित किया गया? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, इसे टोक्यो यानी जापान की राजधानी टोक्यो में इसे आयोजित किया गया। क्वाड, क्वाड में चार देश होते हैं जो कौन-कौन है? तो एक तो है भारत अपना देश, दूसरा ऑस्ट्रेलिया है, तीसरा जापान है और चौथा अमेरिका है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकता है क्वाड के सदस्य कौन-कौन से हैं। फिर से आप समझेंगे, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका है। यह बहुपक्षीय यानी चार देश हैं तो बहुपक्षीय समूह है। और यह क्वाड, क्वाड का फुल फॉर्म होता है quadrilateral security dialogue, quadrilateral security dialogue इसका फुल फॉर्म होता है। और इसकी स्थापना 2007 से 2008 के बीच में इसकी स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 11, भारत, अमेरिका और जापान के बीच प्रति वर्ष आयोजित होने वाले त्रिपक्षीय, भारत अमेरिका जापान तीन देश है तो त्रिपक्षीय नौसेना का अभ्यास का नाम है मालाबार 2020 में शामिल होने वाले किस देश को आमंत्रित किया गया है? मालाबार 2020 में यह त्रिपक्षीय था, लेकिन इसमें किस देश को शामिल करने के लिए आमंत्रित किया गया है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया। ऑलरेडी तीन देश इसमें कौन कौन था? भारत था, अमेरिका था, जापान था, लेकिन इसमें ऑस्ट्रेलिया को भी शामिल करने के लिए आमंत्रित कर लिया गया है। और यही चारों देश जो तीन देश जो है और ऑस्ट्रेलिया के लोग चारों देश किसमें थे? क्वाड में भी थे। इसमें अमेरिका जापान को शामिल किया गया है और यह जो होगा यह बंगाल की खाड़ी में यह अभ्यास होगा। मालाबार युद्ध अभ्यास जो है इसकी शुरुआत उन्नीस में हुआ था और इसकी शुरुआत भारत और अमेरिका की नौसेना जो थी इसके बीच में अभ्यास के थ्रू इसकी शुरुआत हुई थी। 2015 में इसमें जापान को भी अस्थायी रूप से मंगाया गया और अभी इसमें ऑस्ट्रेलिया को भी आमंत्रित किया गया है। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 12 काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पीएम नरेंद्र मोदी ने 2021 में 50 साल की आबा 50 साल की आज़ादी का जश्न मनाने के लिए किस राष्ट्र के द्वारा आमंत्रित किया गया? मैं आपको फिर से समझा दूँ, वो कौन ऐसा देश है जो 2021 में अपना पचासवां आज़ादी का जश्न मनाएगा और इसके लिए उसने भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को इसके लिए इन्वाइट किया गया है। और आपका सही जवाब हो जाएगा बांग्लादेश, यानी ऑप्शन डी आपका सही है। आपको पता होगा कि बांग्लादेश 1971 में पाकिस्तान से यह आज़ाद होकर एक नया देश बना हुआ था। यह पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, लेकिन 1971 में भारत के सैनिक और उस समय प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी थे, उनके प्रयास से यह एक नया देश बना और पाकिस्तान के जुल्म से अलग हुआ। तो इसमें भारत का काफ़ी योगदान था, तो उसके लिए इसने भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को बुलाया गया है इसके लिए, और नरेंद्र मोदी ने इसका तोहफा भी स्वीकार कर लिए कि वो जाएंगे यहाँ के लिए। अब बांग्लादेश में हुआ तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है, बांग्लादेश की मुद्रा टाका है, बांग्लादेश के पीएम शेख हसीना है और गवर्नर सॉरी प्रेसिडेंट है अब्दुल्ला हामिद। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, समुद्री व्यायाम स्लीनेक्स ट्वेंटी स्लीनेक्स ट्वेंटी वर्तमान में किन दो राष्ट्रों के बीच आयोजित किया जा रहा है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी इंडिया और श्रीलंका। अब स्लीनेक्स, स्लीनेक्स को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप इसको आसानी से समझ सकते थे कि ये क्या है। श्रीलंका तो एस एल से श्रीलंका, I N से इंडिया और ई एक्स से एक्सरसाइज, श्रीलंका इंडिया एक्सरसाइज। तो अब आपको काफ़ी आसानी से समझ में होगा। यह जो 2020 में होगा तो यह आठवां संस्करण होगा 2020 में, जो 19 से 21 अक्टूबर के बीच में इसको हुआ गया। यह श्रीलंका में हुआ इस साल, श्रीलंका के त्रिकोमाली में इसका आयोजन किया गया है। इसमें भारतीय सेना जो है यह अपने तरफ से जो स्वदेशी रूप से विकसित है, इसका नाम है ए एस डब्ल्यू कॉर्वेट्स कमांड्स और किल्टासन द्वारा हिस्सा इसमें लिया गया। और श्रीलंका की नौसेना इसमें एस एल एन शिप्स सयूरा और गजवार के द्वारा इसके साथ उसने भी इसमें हिस्सा लिया। आगे चलेंगे चौदह क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौदह, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और निम्नलिखित में से किस देश के बीच में साइबर सुरक्षा के क्षेत्र में सहयोग ज्ञापन पर मंजूरी दी है? साइबर सुरक्षा के क्षेत्र में सहयोग ज्ञापन पर मंजूरी दिया गया है केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा। यह भारत और किस देश के साथ होगा? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, भारत और जापान के बीच में होगा। इसके लिए भारत और जापान के बीच में एम ओ सी पर हस्ताक्षर किया गया है। और इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य जो हमारे उभरता टेक्नोलॉजी है, जो उभरता, उसमें सहयोग को बढ़ाया जाए कि जो टेक्नोलॉजी है उसको और विकास किया जा सके। इसमें महत्वपूर्ण जो बुनियादी ढांचा है, साइबर सुरक्षा है, स्पेस है, संचार नेटवर्क, इसके लिए जो भी खतरा है उसको कम किया जा सके, यानी इस खतरे को कम करने के लिए इसका यूज किया गया है। अब जापान में हुआ तो जापान की राजधानी टोक्यो है। जापान के पीएम, जापान के पीएम है यशी, योशिहिदे सुगा, ये पीएम है और इम्पेरर है नारी हितो, मुद्रा है येन। क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए भारतीय बैंक संघ, भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए राजकिरण राय जी। राजकिरण राय जी को 2020-21 के लिए भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। राजकिरण राय सिंह, यह Union Bank of India, Union Bank of India के एमडी और सीईओ हैं और इन्हें 2020-21 के लिए बैंकों का अध्यक्ष चुना गया। यह रजनीश कुमार का जगह लेंगे। अब तक रजनीश कुमार, रजनीश कुमार जो एसबीआई के पूर्व अध्यक्ष थे वो इसके अध्यक्ष थे, तो अब उनका कार्यकाल खत्म हो गया, वो रिटायर कर गए, तो उनके जगह पे इनको चूज किया गया है। अब रजनीश कुमार एसबीआई के चेयर मैन थे, अध्यक्ष थे, वहाँ से रिटायर कर गए, तो एसबीआई के उनके जगह पर दिनेश कुमार खरा को एसबीआई का अध्यक्ष बना दिया गया है। आईबीए, आईबीए का हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसकी स्थापना 26 सितंबर 1946 को हुई थी। आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 16 को देखेंगे। पुलियर सुब्रमण्यम नारायण स्वामी का हाल ही में निधन हो गया। पुलियर सुब्रमण्यम नारायण स्वामी का हाल ही में निधन हुआ। यह एक गायक थे और इन्हें किस पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है, यानी किस प्रकार से इन्हें सम्मानित किया गया? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, इन्हें पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका हुआ है और इनका मृत्यु जो है छियासी वर्ष की उम्र में इनका मृत्यु हुआ। यह एक गायक थे। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह, हवा से सतह। इसके पहले आप देख रहे होंगे सतह से सतह मार करने वाला था जो पृथ्वी टू था, और यह है हवा से सतह पर मार करने वाली एक एंटी टैंक मिसाइल है। इसका नाम बताना है, इसको भी डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया। यह हवा से सतह पर मार करेगी और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, सेंट मिसाइल इसका नाम है। अब सेंट, सेंट का फुल फॉर्म होता है stand off anti tank missile. फिर से मैं बोलता हूँ, एक बार आप समझ लेंगे। सेंट का फुल फॉर्म होगा stand off anti tank missile. इसे एम आई पैंतीस हेलीकॉप्टर जो रसिया से आया हुआ था, एम आई पैंतीस हेलीकॉप्टर के द्वारा इसे लॉन्च किया जाएगा। यह दुश्मन के जो टैंक है उसको 10 किलोमीटर की दूरी से ही इसको नष्ट करने में यह सक्षम है, यानी 10 किलोमीटर की दूरी से ही अगर दुश्मन का टैंक इसे मिल गया तो यह उसको ख़त्म कर देगा। इससे भारतीय जो सेना है इनको सम्मान मिलेगा और इनका शक्ति और बढ़ेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, किस राज्य ने टीबी हारेगा देश जीतेगा, टीबी हारेगा देश जीतेगा यह एक तपेदिक पर निर्वाचित प्रतिनिधित्व की किताब को लॉन्च किया गया है। किस देश के द्वारा इसके लॉन्च किया गया है, सॉरी किस राज्य के द्वारा लॉन्च किया गया है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, नागालैंड राज्य के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है।
भारत सरकार ने 2025 तक लक्ष्य रखा गया है कि 2025 तक भारत से टीबी को ख़त्म कर दिया जाएगा और विश्व का लक्ष्य है ग्लोबल 2030 तक, यानी विश्व से भारत पाँच वर्ष आगे लक्ष्य इसका रखा है कि हम पाँच वर्ष आगे ख़त्म कर लेंगे। तो इसी पर एक किताब जो है हैंडबुक है उसको लॉन्च किया गया है नागालैंड में। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19, भारत का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है? भारत में पहली बार ऐसा हो रहा है जहां पर मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क को स्थापित किया जा रहा है और किस राज्य में किया जा रहा है, आपको उस राज्य का नाम बताना है और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, असम राज्य में ऐसा किया जा रहा है। और इसकी आधारशिला जो है, इसकी आधारशिला केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री श्री नितिन गडकरी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसकी आधारशिला को उन्होंने रखा हुआ था। देश में कुल 25 मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाए जाएंगे और असम में जो पार्क बन रहा है मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक, इसमें छः सौ चौरानवे यानी लगभग 700 करोड़ रुपया का इसमें खर्च हो रहा है और इसे भारत में भारत माला परियोजना के तहत इसे बनाया जाएगा। और ये जो लॉजिस्टिक पार्क है, इस लॉजिस्टिक पार्क से फ़ायदा क्या होगा, तो इसे सड़क, रेल, जल, हवाई यातायात सबका इसमें डायरेक्ट कनेक्टिविटी होगा। इससे पर्यावरण सॉरी पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा, अर्थव्यवस्था भी मजबूत होगी। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 20, किस राज्य ने सभी मेडिकल कॉलेज और जिला अस्पतालों में ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट स्थापित करने का निर्णय लिया? काफ़ी अच्छा निर्णय लिया गया कि जो भी मेडिकल कॉलेज है या जो भी जिला अस्पताल है, इसमें सब में ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट को स्थापित करने का निर्णय लिया गया और यह निर्णय लिया गया छत्तीसगढ़ के द्वारा, यानी ऑप्शन बी आपका सही जवाब होगा। इस राज्य में, छत्तीसगढ़ राज्य में इसका डिसीजन जो लिया गया, यह कोरोना के बढ़ते प्रारूप को, जो कोरोना का प्रकोप है उसको बढ़ने से रोकने के लिए इसका निर्णय लिया गया। और साथ ही साथ ये भी निर्णय लिया गया है कि एच डी ओ में 100 सीटों को बढ़ावा दिया जाएगा, मतलब 100 सीट इसमें भी बढ़ाए जाएंगे। और यह प्लांट लगाने के लिए इसमें 5 दिन में इसका टेंडर होगा और इसमें बोला जा रहा है कि 80 लाख से लेकर 1.5 करोड़ रुपए तक का यह खर्च आएगा। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने किसानों के उत्थान के लिए अपनी तरह के एक कल्याणकारी बोर्ड का गठन किया गया है? किसान का उत्थान करने के लिए एक कल्याणकारी बोर्ड का गठन किया गया, यह किस राज्य में हुआ है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, केरल राज्य में ऐसा हुआ है। देश में पहली बार केरल में ऐसा बोर्ड का निर्णय लिया गया है कि बनाने का ऐसा निर्णय लिया गया। और इस बोर्ड के जो अध्यक्ष थे डॉक्टर पी राजेंद्रन, इस बोर्ड के अध्यक्ष थे। किसानों को इस बोर्ड से क्या होगा, सीधा बनाने के लिए, मतलब अगर किसान इस बोर्ड का अगर सदस्य बनना चाहते हैं तो उन्हें सौ रुपया का एक रजिस्ट्रेशन फी करना होगा और सौ रुपया प्रत्येक मंथ में उन्हें देना पड़ेगा। इसके साथ साथ उन्हें अध्यक्षता मिल जाएगी, अध्यक्षता नहीं सदस्यता मिल जाएगी। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। अक्टूबर 2020 में मारियो मोलिना का निधन हो गया। यह मारियो मोलिना जो है यह किस क्षेत्र में इन्हें नोबेल मिला हुआ था? आपको इनके क्षेत्र का नाम बताना है और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी केमिस्ट्री के क्षेत्र में मारियो मोलिना का नोबेल मिला हुआ था। और यह नोबेल पुरस्कार पाने वाले एकमात्र मैक्सिकन वैज्ञानिक थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ पंचानवे में इन्होंने केमिस्ट्री का इन्हें नोबेल प्राप्त हुआ और इन्हें जो नोबेल प्राप्त हुआ यह यूएसए के फ्रैंक शेरवुड रो रोवेल और नीदरलैंड के थे पॉल कुटजोन, इन दोनों के साथ इन्होंने ओजोन परत का जो हानिकारक प्रभाव होता उसके बारे में इन्होंने शोध किया हुआ था। इसके लिए इन्हें केमिस्ट्री का नोबेल दिया गया था। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेईस, आपदा प्रबंधन के लिए त्वरित तैनाती एंटीना, आपदा प्रबंधन के लिए त्वरित तैनाती एंटीना तकनीक का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? ये भारत का पहला राज्य कौन है जो त्वरित तैनाती एंटीना यानी क्यू डी ए तकनीक का यूजित उपयोग कर रहा है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी उत्तराखंड ऐसा कर रहा। उत्तराखंड के सीएम उन्होंने राज्य में आपदा प्रतिक्रिया बल के जो नवीनतम त्वरित एंटीना प्रौद्योगिकी का इसका गठन उन्होंने किया, इसका उद्घाटन उन्होंने किया हुआ था। त्वरित तैनाती एंटीना यह एक उपग्रह आधारित संचार तकनीक है जो उस सभी जगहों पर संचार को स्थापित करती है जहां पर नेटवर्क का कवरेज कम है, यानी जहाँ पर कम नेटवर्क हुआ वहाँ पर यह संचार को करेगी, जहाँ पर शून्य कवरेज होगा वहाँ पर प्रदान करेगी। यह उत्तराखंड आपदा प्रबंधन के लिए क्यू डी ए प्रौद्योगिकी का उपयोग करने वाला यह पहला राज्य बन गया है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ। निम्नलिखित में से किस संगठन ने नोबेल शांति 2020 का नोबेल शांति का पुरस्कार किस संगठन को मिला गया था? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को यह पुरस्कार मिला हुआ था। यह पुरस्कार जो है नॉर्वे नोबेल समिति के द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है। 2020 का शांति का नोबेल दिया गया है और इसे वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को यह पुरस्कार मिला क्योंकि यह दुनिया भर में भूखे लोग जो होते हैं उनको मदद करता है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम यह मदद करता है, उन्हें खाना देने की घोषणा करते हैं। यह दुनिया की सबसे बड़ी मानवीय संगठन है जो भूखे लोगों को भोजन प्रदान करता है। तो ये तो था शांति का नोबेल। अभी फिजिक्स का नोबेल किसे मिला? तो फिजिक्स का नोबेल मिला रोजर पेनरोज, एंड्रियास घेज और रेनहार्ड जेंजल, इन तीनों को फिजिक्स का नोबेल मिला हुआ था। केमिस्ट्री का नोबेल मिला हुआ था इमैनुअल चार्पियर और जेनिफर ए डोएना, इन्हें केमिस्ट्री का नोबेल मिला हुआ था। और चिकित्सा का नेवर नोबेल था Harvey J Alter, Michael Houghton और चार्ल्स एम राइस, इन्हें चिकित्सा का नोबेल मिला हुआ था। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन तक। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, सुखोई थर्टी लड़ाकू विमान ने भारत की पहली एंटी रेडिएशन मिसाइल या एंटी रेडिएशन मिसाइल इसका सफल परीक्षण कहाँ पर किया गया? सुखोई थर्टी का। और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी रुद्रम वन में इसका सफल परीक्षण किया गया। यह देश की पहली स्वदेशी एंटी टैंक रेडियम रेडिएशन मिसाइल है, जिसे डी आर डी ओ यानी defence research and development organisation के द्वारा इसे विकसित किया गया और इसे एयर फोर्स यानी भारतीय एयरफोर्स के लिए इसे तैयार किया गया और इसका सफल परीक्षण है वह सुखोई थर्टी लड़ाई विमान से इसका सफल परीक्षण किया जाएगा। और इसका परीक्षण कहाँ गया था? उड़ीसा के बालासोर में इसका परीक्षण किया गया। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26, केंद्रीय उपभोक्ता मामले और खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री रामविलास पासवान, इनका हाल ही में निधन हो गया। यह किस लोकसभा क्षेत्र से चुने गए हुए थे? इनका लोकसभा क्षेत्र का आपको नाम बताना है और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, या हाजीपुर, बिहार के जो हाजीपुर है उससे यह जीतते थे। यह केंद्रीय मंत्री थे, उपभोक्ता कार्य खाद्य सार्वजनिक मामले के मंत्री थे और यह लोजपा, जिसे आप लोक एल जे पी, लोक जनशक्ति पार्टी, जो बिहार की एक अच्छी पार्टी है, इसके अध्यक्ष भी यह रह चुके हैं। यह आठ बार लोकसभा के सदस्य रहे और वर्तमान में यह राज्यसभा के सदस्य थे। और ये लोकसभा के सदस्य कहाँ से थे? तो यह हाजीपुर से लोकसभा के सदस्य थे। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, फ्रेंच ओपन रोलैंड गैरोस के फ्रेंच ओपन रोलैंड गैरोस के 124वें संस्करण में महिला एकल का खिताब किसने जीता? महिला एकल का खिताब किसने जीता? और आपका सही जवाब होगा ईगा स्वियातेक। ईगा स्वियातेक यह पुरस्कार को जीता, यानी ऑप्शन ही आपका सही जवाब होगा। ईगा स्वियातेक यह एक टेनिस की खिलाड़ी हैं, 19 वर्षीय टेनिस खिलाड़ी हैं। यह खिताब जीतने वाली यह पहली पोलैंड की महिला है जिन्हें यह खिताब जीता हुआ था। यह अमेरिका के सोफिया केनिन को हराकर ये खिताब जीती। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 28, भारत की पहली परिवहन सुरंग, भारत की पहली परिवहन सुरंग यह पानी के नीचे एक सुरंग है, इसका निर्माण किस नदी के नीचे किया जाएगा? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी हुगली नदी के किनारे। अब हुगली नदी के किनारे होगा तब तो आप समझ पा रहे होंगे कि यह कोलकाता में ही हो रहा है। हुगली नदी के किनारे हावड़ा से कोलकाता जाने के लिए जो मेट्रो है यह सॉल्ट लेक को भी जोड़ेगी। ऐसे ही सुरंगों का निर्माण किया जा रहा है। यह काफ़ी दिन से बन रहा था, लेकिन अब यह सुरंग का काम कम हो गया, मतलब काम खत्म हो गया, अब इसका उद्घाटन किया जाएगा। यह पहली बार ऐसा हो रहा है भारत में कि किसी नदी के बीच से सुरंग से वहाँ से ट्रेन यानी मेट्रो जा रही है। अब कोलकाता मेट्रो, कोलकाता मेट्रो जो है यह भारत की सबसे पुरानी मेट्रो है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस, विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार 2021 के अंत तक कोविड 19 के कारण कितने लोग अत्यधिक गरीबी की ओर धकेल जाए दिए जाएँगे? यानी कोविड 19 के कारण 2021 से अंत तक कितने लोग अकेली गरीबी की ओर धकेल दिए जाएँगे? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी डेढ़ सौ मिलियन लोग अकेले गरीबी की तरफ जाएंगे। डेढ़ सौ मिलियन का मतलब पंद्रह करोड़ लोग चले जाएंगे और यह पंद्रह करोड़ लोग जो है यह अत्यधिक गरीबी के क्षेत्र में जाएंगे। यानी कोविड नाइन्टीन का जो असर होगा यह काफ़ी खतरनाक होगा। यह वैश्विक महामारी के रूप में आया, महामारी के साथ साथ यह अर्थव्यवस्था को भी चौपट कर दे रहा है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीस, एलावेनिल वलारिवन ने हाल ही में भारत के लिए स्वर्ण पदक को जीता हुआ है, यह किस खेल से संबंधित है? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यह शूटिंग से संबंधित है। और इन्हें यह पदक जो मिला हुआ है, यह स्वर्ण पदक इन्हें किस क्षेत्र में मिला हुआ है? तो इन्हें इंटरनेशनल एयर राइफल चैंपियनशिप में यह पुरस्कार इन्हें जीता हुआ। और यह जो कार्यक्रम था, यह कार्यक्रम बांग्लादेश शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन के द्वारा आयोजित किया गया था। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर खत्म हो रहा है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता होगा तो वीडियो को लाइक करेंगे। यह वीडियो आपके लिए एक प्रैक्टिस सेट के रूप में भी लाया गया था कि आप लोग जो भी वीक का Current Affairs पढ़ते हैं उसको आप यहाँ पर जाँच कर सकते हैं। हमने आंसर शीट भी यहाँ पर दिया हुआ है कि आप उसको जाँच कर लेंगे, उसको देख लेंगे। तेईस जो है, तेईस का ऑप्शन हो जाएगा ए उत्तराखंड, यहाँ पर सी दिया हुआ है, तेईस का ए आप बना लेंगे। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन तो खत्म हो गया। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर करेंगे, आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम अच्छे वीडियो को लाते हैं। दोस्तों हमने फिजिक्स का वीडियो लाने का भी प्रयास किया हुआ था, उसको थोड़ा पूजा के कारण डिस्टर्ब थे, लेकिन अब ठीक होगा, वो भी रेगुलर वीडियो आएगा। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपको वीडियो का पीडीएफ के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएंगे। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चैनल को सब्सक्राइब ना किए होंगे तो इसको निश्चित तौर पर सब्सक्राइब करेंगे, यह चैनल आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए, अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।